अगर compass seedings लेने के नहीं में पस compass नहीं है, तो हम other device को भी इस्तमाल कर सकते हैं, that is mobile compasses. तो mobile compass के साथ reading लेना और compass, जो magnetic compass है, needle compass है, उसके साथ reading लेना में थोड़ा बहुत फर्क आता है. अलब ऐसे नहीं कि वो गलत दिखाएगा, ऐसे नहीं है. विजबरी अगर mobile से ले रहे हैं, तो iPhone's are perfect, या फिर कुछ apps भी ऐसे हैं, जो एकदम accurate दिखाते हैं, जो needle में दिखा रहे हैं, या जो magnetic compass में दिखा रहे हैं, वही same readings आपको mobile phones भी दिखाएंगे. कुछ ऐसे apps या कुछ ऐसे phones हैं. इसके अलावा, readings तो almost same है, मगर जो देखने का तरीका है, जो उसमें show होता है, mobile में और जो needle compass में, उसका read करने का तरीका बहुत अलग हो जाता है. Needle compass को read करने का तरीका बहुत different है, उसमें needle positions को देखकर, तब हमें count करना पढ़ता है. अगर हम magnetic compass की बात करते हैं, तो उसमें needle compass कहा जा रहे है, उसको count करके left and right जा रहे है, उसे साब से हम deal करते हैं. और अगर compass को अलग कर देख, और सरफ mobile compass के बारे में बात करें, तो mobile compass में readings अलग तदिके से दिखाई जाती हैं.